हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो में मैं दोस्तों आप सभी के लिए पांच ऐसे बजट मोबाइल्स लेकर आया हूं जो बहुत ही ज़्यादा कमाल के हैं। तो अगर आपको अपने लिए बिल्कुल बेस्ट स्मार्टफोन खरीदना है, कोई बढ़िया स्मार्टफोन खरीदने की आप सोच रहे हैं तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपका बजट दस हज़ार से पंद्रह हज़ार का है तो दोस्तों जानने के लिए वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। और दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप इसको एक लाइक कर दीजिए। और इन सब के जो रेट है ना दोस्तों वो चेंज होते रहते हैं, घटते बढ़ते रहते हैं थोड़े बहुत। हो सकता है जब आप खरीदो थोड़े और सस्ते हो जाएँ। तो लेफ्ट साइड पर जो ये व्यू प्रोडक्ट्स का ऑप्शन आ रहा है इस पर एक बार क्लिक करके प्राइस ज़रूर चेक कर लीजिएगा। तो इस पर ओके करके एक बार रेट ज़रूर चेक कर लीजिए, हो सकता है जब आप खरीदे तो और सस्ते हो जाएँ। तो दोस्तों पहला स्मार्टफोन तो है रियलमी की तरफ से, रियलमी का C35, जो कि बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो रहा है, बहुत सारे लोग इसको पसंद कर रहे हैं। दोस्तों आपको ये बहुत ज़्यादा पसंद आ रहा है, आप कमेंट्स करके बताते हैं दोस्तों रियलमी का C35 आपको बहुत पसंद आया। बारह हज़ार में दोस्तों इसके अंदर आपको चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज मिलती है, four G B RAM, sixty four G B internal storage. Display तो इसके अंदर आपको I P S दी गई है सिक्सटी हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट के साथ, तो रिफ्रेश रेट तो ज़्यादा नहीं है, लेकिन डिस्प्ले की जो क्वालिटी है, कलर्स, ब्राइटनेस वो काफ़ी कमाल के हैं। और जिस वजह से आपको ये सबसे ज़्यादा पसंद आ रहा है वो है इसका डिज़ाइन। लुक वाइज इसका डिज़ाइन बिल्कुल डिफरेंट है बाकी सभी मोबाइल्स से। बीस हज़ार से तीस हज़ार के फ़ोन जो आपको देखने को मिलते हैं उस तरीके का डिज़ाइन इसके अंदर आपको बारह हज़ार में मिल जाता है। और दोस्तों इनफैक्ट ये बिल्कुल आईफोन की तरह लगता है साइड उसे देखने में, स्क्वायर शेप में डिज़ाइन है इसका जो बहुत ही ज़्यादा कमाल का है। तो लुक वाइज भी डिज़ाइन बहुत अच्छा है दोस्तों और क्वालिटी भी अच्छी है इसकी, इन हैंड फील भी काफ़ी बढ़िया है। बैक साइड पर फिफ्टी एम पी का मेन कैमरा मिलता है, लेकिन कैमरे की परफॉर्मेंस आपको एवरेज ही मिलती है। कैमरा मुझे इसका नॉर्मल लगा। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे सिम की ट्रे दी गई है, दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं। साइडों से डिज़ाइन बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लग रहा है इसका, बिल्कुल नीचे से तो आईफोन की तरह लग रहा है। नीचे की तरफ आपको टाइप सी पोर्ट मिल जाता है इसके अंदर। राइट साइड पर पावर का बटन, जिसमें फिंगरप्रिंट स्कैनर साइड में ही है इसके अंदर। तो दोस्तों फिंगरप्रिंट स्कैनर इसमें आपको साइड में मिलता है, ऊपर से प्लेन डिज़ाइन है। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिल जाती है दोस्तों, और यूनिसॉक का T six one six processor इसके अंदर आपको दिया गया है। तो परफॉर्मेंस आपको रेट के हिसाब से इसके अंदर आपको सही मिल जाती है। बाकी अगर आपको परफॉर्मेंस की वजह से ही फ़ोन लेना है, गेम वगैरह बहुत ही ज़्यादा खेलना है, तो आप दूसरे स्मार्टफोन्स भी देखिएगा दोस्तों वीडियो में, तो एंड तक ज़रूर देखिएगा। और दोस्तों रेट जो है थोड़े चेंज होते रहते हैं, हो सकता है ये आपको ग्यारह हज़ार का भी मिल जाए, सेल में कई बार प्राइस चेंज हो जाता है, तो आप रेट ज़रूर चेक कर लीजिएगा लेफ्ट साइड पर जो ऑप्शन आ रहा है उस पर क्लिक करके। तो इसके अंदर आपको बैटरी सही मिल जाती है, परफॉर्मेंस अच्छी मिल जाती है, नॉर्मल कैमरा दिया गया है, डिस्प्ले की क्वालिटी सही है। बाकी दोस्तों डिज़ाइन तो इसका बिल्कुल आपको नेक्स्ट लेवल देखने को मिलता है इस प्राइस में, तो डिज़ाइन तो इसका बहुत ही कमाल का है। इसके अलावा दोस्तों अगला फ़ोन है रेडमी की तरफ से, रेडमी का नोट इलेवन, जो है दोस्तों साढ़े तेरह हज़ार का, थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, पंद्रह सौ रुपये महंगा है ये। लेकिन दोस्तों इसके अंदर आपको क्वालिटी वाइज फीचर्स और भी ज़्यादा कमाल के मिलते हैं। इसके अंदर दोस्तों आपको सबसे पहली चीज़ एमोलेड डिस्प्ले दी गई है, वो भी नाइन्टी हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट के साथ। तो डिस्प्ले की क्वालिटी भी बहुत कमाल की है, मैं आपको दिखा देता हूँ करीब से। डिज़ाइन भी बहुत ज़्यादा अच्छा है पंच होल कैमरे वाला, और इसी के साथ डिस्प्ले के अंदर आपको नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी मिलता है। तो यूज़ करने में ये बहुत ज़्यादा स्मूथ लगता है। तो दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके अंदर दोस्तों आपको इसकी कीमत को देखते हुए बहुत ही कमाल की दी गई है।
कलर्स ब्राइटनेस आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छे मिल जाते हैं। और ऊपर से दोस्तों एक और चीज़ ये बढ़िया है, नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है, तो आपको एक्सपीरियंस जो है इस फ़ोन के अंदर काफ़ी ज़्यादा स्मूथ मिल जाता है। वैसे वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट होता तो और भी कमाल होता, लेकिन दोस्तों प्राइस ही कम है साढ़े तेरह हज़ार के आसपास। उस हिसाब से देखा जाए तो दोस्तों एमोलेड डिस्प्ले के साथ रिफ्रेश रेट ज़्यादा, ये चीज़ बहुत ही कमाल की है। लुक वाइज इसका डिज़ाइन आप देख सकते हैं दोस्तों, आपको काफ़ी बढ़िया मिलता है। इसके अंदर आपको स्टार्स इफेक्ट दिए गए हैं, चमकीले टाइप की देखने को मिलती हैं जो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगती हैं। इसका कलर काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, ब्लू कलर वाइट इफेक्ट के साथ। इसी के साथ दोस्तों पिंक शेड भी देखने को मिलता है। तो काफ़ी सारे कलर्स हैं बैक पैनल पे जो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगते हैं। इसी के साथ दोस्तों सी थर्टी फाइव के अंदर तो रियलमी के आपको नॉर्मली कैमरा दिया गया है, लेकिन इसके अंदर आपको जो फिफ्टी एम पी का मेन कैमरा मिलता है पचास मेगापिक्सल, वो क्वालिटी वाइज बिल्कुल डिफरेंट है। कैमरा इसका बहुत ज़्यादा बढ़िया है सी थर्टी फाइव से, तो कैमरे की परफॉर्मेंस भी आपको बहुत अच्छी मिलती है इसके अंदर। लेफ्ट साइड पर सिम की ट्रे, नीचे की तरफ टाइप सी पोर्ट मिल जाता है इसके अंदर भी। और दोस्तों सी थर्टी फाइव भी फोर जी है और ये भी फोर जी है। इसके अलावा दोस्तों राइट साइड पर पावर के बटन के अंदर फिंगरप्रिंट स्कैनर है। ऊपर काफ़ी सारे फीचर्स मिल जाते हैं, noise cancellation mic, I R blaster भी दिया गया है जिससे आपका टीवी, एसी वगैरह चल जाएगा। और ऊपर की तरफ भी स्पीकर्स हैं इसके अंदर। तो ये सारी खूबियाँ काफ़ी ज़्यादा एक्स्ट्रा हैं इसके अंदर। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिल जाती है दोस्तों, वो भी तैंतीस वॉट के चार्जर के साथ। तो चार्जर भी काफ़ी ज़्यादा फास्ट है, बैटरी बैकअप भी बढ़िया मिल जाएगा। और दोस्तों इसके अंदर आपको स्नैपड्रैगन सिक्स एटी प्रोसेसर दिया गया है, तो परफॉर्मेंस भी दोस्तों आपको इसके अंदर काफ़ी कमाल की मिल जाती है। तो दोस्तों ओवरऑल लगभग हर चीज़ इसके अंदर आपको बहुत ही अच्छी दी गई है। डिज़ाइन भी बहुत बढ़िया है, कैमरा भी अच्छा है, डिस्प्ले की क्वालिटी भी बहुत कमाल की है और दोस्तों बैटरी और परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छी दी गई है। तो अगर आप अपने लिए कोई ऐसा स्मार्टफोन देखना है कि सोच रहे हैं जिसके अंदर कंप्लीट सारे फीचर्स क्वालिटी वाइज बढ़िया हों, तो दोस्तों आप रेडमी का नोट 11 बाय कर सकते हैं। ये फ़ोन आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, आप इसको खरीद सकते हैं। अगला फ़ोन है दोस्तों रियलमी की तरफ से ही, रियलमी का Narzo 50। अब दोस्तों ये एक परफॉर्मेंस सेंट्रिक फ़ोन है। अब अगर आप देखिए ऐसा सोच रहे हैं कि आपको गेम वगैरह बहुत ही ज़्यादा खेलना है, आपको परफॉर्मेंस की वजह से ही फ़ोन लेना है, तो दोस्तों रियलमी का Narzo 50 आपको मिल जाता है दोस्तों तेरह हज़ार का, थर्टीन थाउजेंड में। और तेरह हज़ार में इसके अंदर आपको दी गई है डिस्प्ले तो मिलती है I P S, लेकिन वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट के साथ। तो यूज़ करने में ये रेडमी के नोट 11 से और भी ज़्यादा स्मूथ आपको मिलता है। अब डिस्प्ले की जो क्वालिटी है वो कैसी है मैं आपको दिखा देता हूँ करीब से। तो डिस्प्ले की जो दोस्तों क्वालिटी है वो तो आपको नॉर्मली मिलती है, ज़्यादा अच्छे क्वालिटी के कलर्स जो आपको मिलते हैं रेडमी के नोट 11 के अंदर मिलते हैं। लेकिन दोस्तों वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है इसके अंदर, रेडमी के नोट 11 में नाइन्टी हर्ट्ज़ का है, तो ये यूज़ करने में और भी ज़्यादा स्मूथ मिलता है आपको। तो दोस्तों अगर आपको परफॉर्मेंस बढ़िया चाहिए डिस्प्ले के अंदर, आपको जैसे गेम वगैरह खेलने हैं तो स्मूथनेस ज़्यादा अच्छी होगी, तो आपको एक्सपीरियंस और भी ज़्यादा बढ़िया मिल जाएगा, तो आप इस फ़ोन को देख सकते हैं। इसी के साथ दोस्तों इसके अंदर आपको डिज़ाइन मिल जाता है कुछ इस तरीके से मैट फिनिश में, और दोस्तों लाइनिंग्स दी गई हैं। डिज़ाइन आप देख सकते हैं दोस्तों आपको इसका कैसा लग रहा है। मुझे वैसे दोस्तों रियलमी के सी थर्टी फाइव का डिज़ाइन बहुत ज़्यादा बढ़िया लगा। इसके अलावा दोस्तों इसमें आपको मेन कैमरा मिलता है फिफ्टी एम पी का, पचास मेगा पिक्सल, और परफॉर्मेंस आपको इसके अंदर भी अच्छी मिल जाती है। कैमरे का मॉड्यूल आपको कुछ इस तरीके से दिया गया है, अगर आपको रियलमी का एट आई याद हो उसी तरीके से इसका डिज़ाइन मिलता है कैमरे के मॉड्यूल का। बाकी दोस्तों लेफ्ट साइड से आप देखेंगे इस फोन को तो सिम की ट्रे दी गई है, दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। नीचे की तरफ आपको टाइप सी पोर्ट मिल जाता है। और दोस्तों राइट साइड से आप देखेंगे तो पावर के बटन के अंदर फिंगरप्रिंट स्कैनर है, इसके अंदर भी रेडमी के नोट 11, सी थर्टी फाइव और इसमें तीनों में ऐसे ही है।
इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर आपको मीडियाटेक का जी नाइन्टी सिक्स प्रोसेसर दिया गया है। तो दोस्तों अगर आपको गेम वगैरह खेलने के लिए ही फ़ोन लेना है तो परफॉर्मेंस आपको इसके अंदर बहुत ही कमाल की मिलती है। परफॉर्मेंस को लेकर दोस्तों ये फ़ोन बहुत ही ज़्यादा तगड़ा है और पाँच हज़ार एम एच की बैटरी दी गई है, तो नॉर्मल बैटरी बैकअप मिल जाएगा इसके अंदर। बाकी जिस वजह से आप इस फ़ोन को खरीद सकते हैं दोस्तों वो इसकी परफॉर्मेंस है। अगर आपको गेम वगैरह बहुत ज़्यादा खेलना है, परफॉर्मेंस आपको बढ़िया चाहिए और दोस्तों वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट चाहिए तो आप रियलमी का Narzo 50 खरीद सकते हैं दोस्तों तेरह हज़ार में, बहुत बढ़िया रहेगा आपके लिए अगर आपको गेम वगैरह ज़्यादा ही खेलना पसंद है। अब दोस्तों आपको मिलता है वीवो की तरफ से वीवो का टी वन, जो कि बिल्कुल गेम चेंजर है। वीवो के जितने भी स्मार्टफोन्स आ रहे थे दोस्तों ये सबसे डिफरेंट है उन सबसे। Vivo T1 आपको मिल जाएगा दोस्तों सोलह हज़ार में, सिक्सटीन थाउजेंड इसका प्राइस है। Four G B RAM, one twenty eight G B internal storage इसके अंदर आपको मिलती है, चार जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी की इंटरनल स्टोरेज। और दोस्तों इसके अंदर भी आपको डिस्प्ले में वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दिया गया है। तो यूज़ करने में ये स्मार्टफोन भी बहुत ही ज़्यादा कमाल का है, बहुत ज़्यादा स्मूथनेस आपको देखने को मिलती है इसके अंदर, जो बहुत ज़्यादा बढ़िया है। बाकी सोलह हज़ार में इसके अंदर भी आपको I P S display मिलती है। अगर एमोलेड डिस्प्ले होती तो काफ़ी ज़्यादा कमाल रहता, लेकिन दोस्तों इसके अंदर आपको डिस्प्ले की जो क्वालिटी है, ऐसा नहीं कि कोई दिक्कत हो रही है, कलर्स ब्राइटनेस आपको बहुत कम मिलते हैं या फिर बेकार हैं। बस एमोलेड डिस्प्ले होती तो और थोड़ा बेटर ही होता, क्योंकि प्राइस ज़्यादा है सोलह हज़ार। बाकी दोस्तों आपको डिस्प्ले की क्वालिटी सही मिल जाती है, कलर्स ब्राइटनेस को लेकर आपको दिक्कत नहीं होगी। और डिज़ाइन तो इसका क्या ही कमाल का है दोस्तों, आप देख सकते हैं कलर्स वगैरह इसके बैक पैनल पे बहुत ही ज़्यादा कमाल के लग रहे हैं। मैट फिनिश में डिज़ाइन है दोस्तों, स्क्रैचेस वगैरह एकदम नहीं आएंगे। इसी के साथ दोस्तों फिंगरप्रिंट्स वगैरह भी एकदम नहीं आ रहे, जैसे मैं इसको होल्ड कर रहा हूँ तो बिल्कुल भी फिंगरप्रिंट्स वगैरह की दिक्कत देखने को नहीं मिल रही। कैमरे का मॉड्यूल भी आपको काफ़ी डिफरेंट मिल जाता है, काफ़ी अच्छा लगता है। और दोस्तों वीवो की ब्रांडिंग नीचे की तरफ आपको मिलती है। तो आपको इसका डिज़ाइन कैसा लग रहा है दोस्तों? वैसे वीवो के डिज़ाइन काफ़ी बढ़िया ही होते हैं, आपको कैसा लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसी के साथ दोस्तों इसके अंदर आपको मेन कैमरा फिफ्टी एम पी का मिलता है, पचास मेगापिक्सल, और परफॉर्मेंस आपको कैमरे की अच्छी मिल जाती है। इसके अंदर थोड़ी सी ब्यूटिफिकेशन देखने को मिलती है, मतलब वो मेकअप टाइप का थोड़ा सा चेंज कर देता है चेहरे को, तो वो चीज़ देखने को मिलती है जो आपको थोड़ा सा और स्मार्ट बना देती है। नीचे की साइड से आप देखेंगे तो टाइप सी पोर्ट मिल जाता है इसके अंदर। और दोस्तों राइट साइड से आप देखेंगे तो पावर के बटन के अंदर ही फिंगरप्रिंट स्कैनर है। और दोस्तों इसके साथ जो चार्जर मिलता है वो एटीन what का है, अट्ठारह वॉट का, तो तैंतीस वॉट का चार्जर नहीं मिलता। ऊपर की तरफ सिम की ट्रे है। अच्छी चीज़ ये है दोस्तों ये फ़ोन फाइव जी है, तो अगर आपको फाइव जी फ़ोन खरीदना है तो आप इसको खरीद सकते हैं। और स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव प्रोसेसर के साथ आपको ये मिलता है। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिल जाती है, तो बैटरी बैकअप नॉर्मल मिल जाएगा इसके अंदर। अब दोस्तों इसके अंदर आपको जो सबसे बड़ी खूबियाँ मिलती हैं वो एक तो इसका डिज़ाइन है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है, फाइव जी फ़ोन आपको चाहिए और इसी के साथ दोस्तों आपको डिज़ाइन बढ़िया चाहिए फ़ोन का तो आप इसको खरीद सकते हैं बढ़िया परफॉर्मेंस के लिए भी। बस जो चीज़ मुझे इसके अंदर थोड़ी एवरेज लगी क्योंकि प्राइस ज़्यादा है तो थोड़ी सी चीज़ें और बेटर होती, जैसे इसके अंदर एमोलेड डिस्प्ले नहीं है और चार्जर तैंतीस वाट का होता तो बहुत बढ़िया रहता। ये दो चीज़ें मुझे इसमें एवरेज लगी।
लास्ट फ़ोन है दोस्तों फ्री फायर एडिशन, इन्फिनिक्स की तरफ से आने वाला इन्फिनिक्स का नोट इलेवन एस। अब दोस्तों इन्फिनिक्स का Note eleven S free fire edition आपको मिल जाएगा पंद्रह हज़ार का, फिफ्टीन थाउजेंड इसका प्राइस है। पंद्रह हज़ार में इसके अंदर भी दोस्तों आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिल जाता है डिस्प्ले के अंदर। तो रियलमी के Narzo 50, वीवो के टी वन और दोस्तों इन्फिनिक्स के इस Note eleven S free fire edition के अंदर आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दिया गया है। सी थर्टी फाइव में है ही नहीं ज़्यादा रिफ्रेश रेट और नोट इलेवन रेडमी के आपको नाइन्टी हर्ट्ज़ का मिलता है। तो दोस्तों ये चीज़ इसके अंदर भी आपको काफ़ी कमाल की मिल जाती है। रिफ्रेश रेट ज़्यादा है तो यूज़ करने में बहुत ही ज़्यादा स्मूथ लगता है ये फ़ोन। और दोस्तों इसके अंदर आपको पंद्रह हज़ार में I P S display दी गई है, तो डिस्प्ले की जो क्वालिटी है वो तो नॉर्मल ही है, इतनी ज़्यादा बढ़िया मुझे नहीं लगी जितना ज़्यादा इसका प्राइस है। बाकी दोस्तों कलर्स ब्राइटनेस को लेकर वैसे आपको दिक्कत नहीं होगी, थोड़ी सी ब्राइटनेस अगर और ज़्यादा होती तो काफ़ी बढ़िया रहता। इसी के साथ दोस्तों इसके अंदर आपको जो प्रोसेसर मिलता है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मिलता है, मीडियाटेक का जी नाइन्टी सिक्स। अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं तो परफॉर्मेंस आपको इसके अंदर भी बहुत ही कमाल की मिलती है। और आठ जी बी रैम मिलती है इसके अंदर आपको, one twenty eight G B internal storage है, एक सौ अट्ठाईस जी बी और आठ जी बी रैम के साथ आता है ये दोस्तों। एट जी बी रैम के साथ तो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। इसी के साथ दोस्तों मेन कैमरा फिफ्टी एम पी का मिलता है, कैमरा मुझे इसका नॉर्मल लगा। और दोस्तों बैटरी मिल जाती है पाँच हज़ार एम एच की, तो वो चीज़ भी इसके अंदर आपको नॉर्मल देखने को मिलती है। और चार्जर थर्टी थ्री what का है, तैंतीस वॉट का। अब जिन चीज़ों की वजह से दोस्तों ये फ़ोन जो है बहुत ही ज़्यादा कमाल का है वो इसका रिफ्रेश रेट है वन ट्वेंटी हर्ट्ज़। इसी के साथ दोस्तों बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस आपको मिलती है, गेमिंग फ़ोन है ये। और दोस्तों तीसरा इसके अंदर आपको प्रोसेसर बहुत बढ़िया मिल जाता है, आठ जी बी रैम दी गई है इसके अंदर, तो दोस्तों परफॉर्मेंस आपको काफ़ी कमाल की मिलती है। बाकी डिस्प्ले की जो क्वालिटी है वो मुझे इसके अंदर नॉर्मल लगी और कैमरा इसका मुझे नॉर्मल लगा, ये दो चीज़ें इसमें नॉर्मल ही लगी मुझे। अब दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमी आपको इन सब के अंदर मिलती हैं। फिर भी दोस्तों आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से बताइएगा, अब आपको इन सब में दस हज़ार के बजट से बारह हज़ार से पंद्रह सोलह हज़ार तक के बजट में आने वाले इन पाँच स्मार्टफोन्स में से कौन सा ज़्यादा पसंद आया, मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वैसे मुझे दोस्तों इन सब में रेडमी का नोट इलेवन बहुत अच्छा लगा, वीवो का टी वन और इन्फिनिक्स का Note eleven S free fire edition, वैसे सभी बढ़िया हैं दोस्तों, ऐसा नहीं कि कोई एक बेकार हो। वैसे सबसे कम खूबी मुझे सी थर्टी फाइव में लगी, बाकी क्वालिटी वाइज ये चारों स्मार्टफोन्स जो हैं Note eleven S free fire edition, T one, Narzo fifty, Note eleven Redmi का, ये सारे बहुत बढ़िया लगे। आपको कौन सा अच्छा लग रहा है कमेंट ज़रूर कर दिएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो इसको एक लाइक करके ज़रूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं, सब्सक्राइब आपने नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा दोस्तों वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर ज़रूर कर दिएगा व्हाट्सएप और फेसबुक पर, हो सके तो स्टेटस पर लगा लीजिएगा। बाकी दोस्तों रेट जो है चेंज होते रहते हैं, तो एक बार क्लिक करके व्यू प्रोडक्ट्स पे जो ऑप्शन आ रहा है लेफ्ट साइड पर, इस पर क्लिक करके प्राइस ज़रूर चेक कर लीजिएगा, रेट चेक कर लीजिएगा, हो सकता है और सस्ते मिल जाए आपको ये जब आप खरीदें, और इस ऑप्शन से जाके आप खरीद भी सकते हैं। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।